Ready start. उपाध्यक्ष जी, भोपाल त्रासदी होने से पहले स्थानीय नागरिकों ने प्रशासन को पत्र लिखे थे, लेकिन प्रशासन ने उनके पत्रों को अनदेखा कर दिया था, जिसका नतीजा देश के सामने है। मुझे इन दोनों उद्योगों में उसी महाविनाशकारी कांड की पुनरावृत्ति नज़र आ रही है। मैंने इसकी शिकायत तत्कालीन मंत्री जी से की थी। मंत्री जी ने मामले की गंभीरता को देखते हुए केंद्रीय एवं राज्य प्रदूषण बोर्ड की टीम भेजी थी। दोनों प्रदूषण बोर्डों ने माना है कि उद्योग में पर्यावरण की अनदेखी हो रही है और काफ़ी अनियमितताएं हैं। उन कमियों को पूरा करने के लिए दोनों बोर्डों ने दिसंबर 2011 तक का समय दिया था, लेकिन आज भी स्थिति जस की तस है। अब प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड भी चुप है और उद्योगों में मानव जीवन के साथ खिलवाड़ जारी है। विगत एक वर्ष में क्लोरीन गैस का तीन चार बार रिसाव हो चुका है। सैकड़ों व्यक्ति प्रभावित होकर अस्पताल में भर्ती हुए एवं मेरे पास उनकी सूची भी है। ग्रेसिम उद्योग का गंदा पानी चंबल नदी में डाला जा रहा है, जिसने आसपास के चौदह गांवों की ज़मीन का पानी इतना प्रदूषित कर दिया है कि भारत में ऐसी कोई तकनीक ही नहीं है जो इसे पशुओं के भी पीने लायक बना सके। मानव द्वारा उपयोग तो बहुत दूर की बात है, यहाँ के क्षेत्रीय नागरिक कैंसर से पीड़ित होते जा रहे हैं। आपके क्षेत्र में 19 कैंसर के रोगी पाए गए हैं। मैं माननीय मंत्री जी को बताना चाहूँगा कि जब दोनों प्रदूषण बोर्ड इन उद्योगों में कमियां देख चुके हैं, वहाँ के नागरिक परेशान हैं। मेरे पत्र लिखने के बावजूद भी पर्यावरण मंत्रालय कुछ नहीं कर रहा है, प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड चुप है। तब ऐसी स्थिति में मैं आपसे आग्रह करता हूँ कि इन दोनों उद्योगों को जनजीवन को बचाने के लिए तुरंत बंद करवाया जाना चाहिए। मध्य प्रदेश में रासायनिक उर्वरक की खपत राष्ट्रीय औसत से बहुत नीचे है और लगभग तिरासी किलोग्राम प्रति हेक्टेयर है। उर्वरकों का कम उपयोग जहां मध्य प्रदेश के खाद्यान्न उत्पादन को प्रभावित करता है, वहीं दूसरी ओर किसानों की आय को भी प्रभावित करता है। मध्य प्रदेश में रासायनिक उर्वरकों की आपूर्ति रेल से होती है। आपको अधिकार है बोलने का, इसलिए सदन में इस बात को उठाने का आपको मौका मिल रहा है। किसी और का जिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। आप मंत्री जी से कहें तो निश्चित रूप से सुनवाई होगी और उसका निरीक्षण होगा। स्टॉप।